नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Giva एप्लीकेशन से ऑनलाइन ऑर्डर को कैंसिल कैसे कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आपने भी Giva एप्लीकेशन से ऑनलाइन ज्वेलरी ऑर्डर किया है और आप उस ज्वेलरी के ऑर्डर को कैंसिल करना चाहते हैं तो गाइस आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको Giva एप्लीकेशन को ओपन करना है। Giva एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर Giva एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है और गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आप Giva एप्लीकेशन से ऑर्डर को कैंसिल करना चाहते हैं तो गाइस जहाँ पर आपको प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको इस तरह का इंटरफेस देखने को मिल जाता है। तो गाइस जहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको ऑर्डर हिस्ट्री के ऑप्शन पर क्लिक करना है। ऑर्डर हिस्ट्री के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपने Giva एप्लीकेशन से जो भी प्रोडक्ट ऑर्डर किया है वो यहाँ पर आपको ऑर्डर हिस्ट्री में देखने को मिल जाएगा। तो गाइस जहाँ पर मैं इस ऑर्डर को कैंसिल करना चाहता हूँ तो गाइस जहाँ पर मैं इस ऑर्डर के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। ऑर्डर के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऑर्डर की पूरी डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। तो गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं इस ऑर्डर को कैंसिल करना चाहता हूँ। तो गाइस जहाँ पर आप इस ऑर्डर को कैंसिल कैसे कर सकते हैं, तो गाइस जहाँ पर आपको कैंसिल ऑर्डर का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। कैंसिल ऑर्डर के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कैंसिल ऑर्डर के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सेलेक्ट कैंसिलेशन रीजन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप ऑर्डर को कैंसिल क्यों करना चाहते हैं इसके लिए यहाँ पर आपको एक रीजन को सेलेक्ट करना है। तो गाइस यहाँ पर मैंने रीजन को सेलेक्ट कर लिया है। रीजन को सेलेक्ट करने के बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कंफर्म कैंसिलेशन के ऑप्शन पर क्लिक करना है। कंफर्म कैंसिलेशन के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको I want my order के ऑप्शन पर क्लिक करना है, या फिर गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको यस कैंसिल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो गाइस यहाँ पर मैं यस कैंसिल के ऑप्शन पर क्लिक करता हूँ। यस कैंसिल के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपना OrderCancel हो चुका है। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप ईजी तरीके से Giva एप्लीकेशन से ऑनलाइन ऑर्डर को कैंसिल कर सकते हैं। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लेना।